Exercise 2.4 का बच्चों हम क्वेश्चन 7 करने वाले हैं। Very demanding and very most important question. Class 8 students की अंडरस्टैंडिंग तो ये बढ़ाता ही बढ़ाता है बच्चों, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बच्चों के लिए भी ये बेहद इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको पहले इसको अच्छे से रीड कर लेना है, अच्छे से आप रीड कर लीजिए, खुद से अटेम्प्ट कर लीजिए, सारा डाटा नोट कर लीजिए, उसके बाद में सोल्यूशन आप मेरा देखिए। होता क्या है, Hasan buys two kinds of cloth materials for school uniform. दो तरीके के कपड़े खरीदता है। Shirt material that cost him rupees fifty per metre. Shirt के लिए वो कपड़ा खरीदता है जो उसको कॉस्ट करती है 50 per metre. And trouser material that cost him rupees 90 per metre. Trouser के लिए कपड़ा खरीदता है वो पड़ता है बच्चों उसको 90 रुपीज़ पर मीटर। डाटा हम यहाँ नोट करते हैं, ठीक है बच्चों। कॉस्ट कौन सी बाइंग कॉस्ट बच्चों, उसकी बाइंग कॉस्ट पड़ती है शर्ट के लिए पड़ती है बच्चों कितनी, 50 रुपीज पर मीटर। इतनी बात आप समझे। ट्राउजर के लिए उसको पड़ती है 90 रुपीज पर मीटर। इतनी बात आप समझ पाए। फिर आगे क्वेश्चन क्या बोलता है, for every 3 metres of shirt material he buys 2 metre of trouser material. यही क्वेश्चन का सारा मटेरियल सिमटा हुआ है। जो बच्चा इसको समझ पा रहा है वो इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेगा। For every 3 metre of shirt he buys 2 metre of the trouser material. इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, मीन्स शर्ट और ट्राउजर का रेशियो बच्चों आपको दिया हुआ है थ्री इस टू टू का रेशियो क्या होता है बच्चों, 3 मीटर शर्ट के लिए हर एक 3 मीटर शर्ट के लिए वो 2 मीटर ट्राउजर का कपड़ा खरीदता है और ये आपको रेशियो दिया गया है। जब भी रेशियो दिया हुआ होता है बच्चों तो हम क्या करते हैं, हम एक अननोन वेरिएबल का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं उसमें। तो इसमें होगा क्या बच्चों, इससे हमको टोटल, टोटल लेंथ मिल जाएगी। उसने शर्ट का कपड़ा कितना खरीदा, थ्री एक्स खरीदा, ट्राउज़र का कितना खरीदा बच्चों, टू एक्स खरीदा, और सारा खेल इसी एक्स का रहेगा। अगर हम एक्स की वैल्यू निकाल लें तो सारा सोल्यूशन हमें मिल जाएगा। अभी हम क्वेश्चन को और रीड आउट करेंगे। इतनी अंडरस्टैंडिंग मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी। थ्री इस टू टू रेशियो कहाँ से आया बच्चों, क्योंकि वो 3 मीटर हर शर्ट के लिए 2 मीटर ट्राउज़र खरीदता है, तो ये क्या है, ये एक रेशियो है। अगर रेशियो है तो रेशियो को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं, three x two x. Three x two x क्या हो गई बच्चों, ये टोटल जो लेंथ उसने खरीदी, टोटल जो वो लेंथ खरीदता है बच्चों किसकी, शर्ट की थ्री एक्स हो जाएगी और ट्राउज़र की टू एक्स हो जाएगी। इतनी बात आप समझे। फिर आगे क्या होता है बच्चों, he sells the materials at 12% and 10% profit respectively. अभी सेलिंग की बात आ गई बच्चों, सेलिंग की मीन्स पहले तो उसने कपड़ा खरीदा, शर्ट खरीदा, ट्राउजर खरीदा, 50 रुपीज़ पर मीटर, 90 रुपीज़ पर मीटर, थ्री इज टू टू के रेशियो से खरीदा। अब वो इस कपड़े की सेलिंग करेगा, डेफिनेटली सेलिंग करेगा तो कैसे कर रहा है बच्चों, शर्ट पे वो प्रॉफिट ले रहा है कितना बच्चों, 12% का, और ट्राउजर पे कितना ले रहा है बच्चों, 10% का। इतनी बात आप समझे। फिर क्या होता है, टोटल सेल उसकी बच्चों क्या है, ये भी हम लिख लेते हैं। टोटल सेल बच्चों क्या है, 36,600 रुपीज है। यहां से आपको क्वेश्चन का सोल्यूशन मिलने वाला है, ठीक है। मतलब क्या है, आपको टोटल सेल निकालनी पड़ेगी, ठीक है, तभी तो आप उस टोटल सेल को 36,600 के इक्विवेलेंट कर पाओगे। जब आप कर पाओगे तो आपको कुछ एक्स की वैल्यू मिल पाएगी। हमको निकालना क्या है, how much trouser material did he buy, ये चीज उसने ट्राउजर मटेरियल कितना खरीदा ये हमको निकालना है। ट्राउजर मटेरियल बच्चों कितना निकालना है, इसकी वैल्यू हमने टू एक्स मानी है। कहने का मतलब क्या है, टोटल खेल है, एक्स की वैल्यू अगर हमको पता चल जाए तो हम क्वेश्चन का सोल्यूशन पा लेंगे। और बोर्ड पे आते हैं बच्चों और इस खूबसूरत प्रश्न को करने का प्रयास करते हैं। तो होता क्या है बच्चों, ये खरीदते हैं शर्ट को 50 रुपीज पर मीटर, ट्राउजर को खरीदते हैं 90 रुपीज पर मीटर। तो बच्चों बाइंग कॉस्ट क्या आ गई, बाइंग कॉस्ट पहले हम निकाल लें बच्चों, बाइंग कॉस्ट हम निकालें शर्ट की। बच्चों एक मीटर खरीदते हैं ये 50 रुपीज की, टोटल शर्ट का कपड़ा ये क्या खरीदते हैं, हमने क्या रेशियो माना था, थ्री इज टू टू था बच्चों, तो हमने थ्री एक्स टू एक्स माना था। थ्री एक्स मीटर इन्होंने खरीदा शर्ट का कपड़ा, एक मीटर बच्चों खरीदते हैं ये फिफ्टी का, तो थ्री एक्स मीटर कितने का खरीदेंगे, फिफ्टी इंटू थ्री एक्स। इतनी बात आप समझे, वैल्यू कितनी आ गई वन फिफ्टी एक्स। बहुत आसान सी चीज है। ट्राउजर, ट्राउजर पे इन्होंने कितने पैसे लगाए बच्चों, एक मीटर खरीदते हैं आप देखिए नाइन्टी रुपीज का, टोटल इन्होंने ट्राउजर कितना खरीदा बच्चों, टू एक्स मीटर खरीदा। इतनी बात आप समझे, वैल्यू आ गई वन एट्टी एक्स। इतनी बात आप समझे, ये हो गई बच्चों बाइंग कॉस्ट। क्या हो गई, बाइंग कॉस्ट। अभी क्या है, सेलिंग कॉस्ट। अभी ये इस कपड़े को बेचते हैं इतना पैसा तो इन्होंने शर्ट पे लगा दिया बच्चों, 150x, 180x, x की वैल्यू अभी हमको पता नहीं है, वो हमको कहाँ से निकलने वाली है ये आप अच्छे से जानते हैं। जो 36,600 दे रखा है बच्चों, टोटल सेल हमें पहले निकालनी पड़ेगी। टोटल सेल क्या बनेगी बच्चों, टोटल शर्ट और टोटल ट्राउजर जो बिकेगा इनका जो हम प्लस करेंगे सेल का बच्चों, तो हमको वो टोटल सेल निकलेगी। तो हमें उसी पे काम करना है। तो पहले सेलिंग कॉस्ट निकालते हैं। सेलिंग कॉस्ट क्या निकलेगी बच्चों शर्ट की? इतना तो खरीदा उन्होंने, ये पैसा उन्होंने लगाया खरीदने पे, इतनी बात आप समझे। फिर उनको प्रॉफिट होता है इस पे कितना होता है बच्चों, शर्ट पे कितना प्रॉफिट वो कमाते हैं आप देखिए, शर्ट पे 12% का प्रॉफिट कमाते हैं, मतलब बाइंग कॉस्ट 150x तो उनकी रहती ही रहती है, इतना तो पैसा उनको मिलेगा ही मिलेगा, प्लस 150 का 150 का 12% एडिशनल उनको मिलेगा। इतनी बात आप समझे, क्यों मिलेगा? क्योंकि यही तो उनका प्रॉफिट है। 150x का 150x का 12% बच्चों एडिशनल उनको मिलने वाला है। ये बाइंग कॉस्ट हो गई और ये 12% प्रॉफिट हो गया। 12% किस पे हो गया? इसी पे प्रॉफिट मिलने वाला है। इसको हम थोड़ा सा बच्चों सॉल्व कर लें। 0 से 0 कट गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा फिफ्टीन, ये हो गया फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है बच्चों, सिक्स थ्री जा eighteen, one fifty X plus eighteen X, कहने का मतलब क्या हुआ बच्चों, वन फिफ्टी एंड एटीन कितना हो गया, वन सिक्सटी एट एक्स। ये बच्चों सेलिंग, ये सेलिंग आ गई आपको शर्ट की। किसकी सेलिंग आ गई? शर्ट की आ गई। अभी हम ट्राउजर की सेलिंग निकाल लें बच्चों। ट्राउजर की सेलिंग, ट्राउजर को इन्होंने खरीदा था बच्चों वन एट्टी एक्स में, ध्यान से समझिए। अभी इस वन एट्टी एक्स में ये प्रॉफिट कितना कमाते हैं, टेन परसेंट का। आप ध्यान से देखिए, वन एट्टी एक्स में प्रॉफिट टेन परसेंट का कमाते हैं, मींस वन एट्टी एक्स का टेन परसेंट, ऐसे ही तो लिखेंगे टेन बाई हंड्रेड। ये आपकी बाइंग कॉस्ट हो गई, प्रॉफिट ये हो गया टेन परसेंट। ओके बच्चों, इसको हम सॉल्व कर लें थोड़ा सा। वैल्यू क्या आई, equal to one eighty X plus eighteen X, ये हो गया बच्चों वन नाइन्टी एक्स। ये किसकी सेलिंग प्राइस आ गई बच्चों, ट्राउजर की, प्रॉफिट के बाद। ये बाइंग कॉस्ट रही बच्चों one fifty X, one eighty X shirt और ट्राउजर की। सेलिंग कॉस्ट बच्चों क्या आ गई, one sixty eight, one ninety X. आप देख रहे हैं कुछ वैल्यू बढ़ के ही आ रही है, टेन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट ये बढ़ा, टेन परसेंट ये बढ़ा, तो ये वैल्यू आ गई। अभी भी x की वैल्यू तो हमें पता नहीं चली कहां से मिलेगी बच्चों। ये बोल रहे हैं टोटल सेल जो हुई बच्चों ये थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की हुई, तो हम टोटल सेल ऐड कर दें, टोटल सेल क्या हो जाएगी बच्चों, Total sale is equal to हो जाएगी बच्चों sale of shirt, sale of shirt बच्चों क्या आई 168x प्लस 190x, 198x, ये बच्चों कितना हो गया 366x। इतना आप देख पा रहे हैं, इन दोनों को ऐड करेंगे 366x आ जाएगी। और ये बच्चों किसके बराबर है, यही तो बराबर है, ये टोटल सेल आ गई ना आपको शर्ट की, ट्राउजर की, टोटल 366x। और ये किसके इक्विवेलेंट है, दिस इज टोटल सेल 36,600। तो x की वैल्यू बच्चों क्या आ जाएगी 36,600 अपॉन 366। आप देख रहे हैं सीधे सीधे कट रहा है, 100 वैल्यू आ गई बच्चों, किसकी वैल्यू आ गई 100 आ गई, x की वैल्यू आपकी आ गई 100। लो जी हमारा काम हो गया। अगर x की वैल्यू 100 आ गई, हमसे पूछ रहा है ट्राउजर मटेरियल उसने कितना खरीदा, तो ट्राउजर मटेरियल बेटा उसने खरीदा था 2x, समझ रहे हैं, ट्राउजर मटेरियल, ट्राउजर मटेरियल उसने बच्चों कितना खरीदा था 2x। और लो जी x की वैल्यू हमने निकाली कितनी 100। कहने का मतलब क्या है, उसने ट्राउजर कितने मीटर खरीदा 200 मीटर खरीदा। ये रहा आपका सॉल्यूशन। क्वेश्चन आप समझ पाए बच्चों। शर्ट उसने खरीदा 50 रुपीज पर मीटर, ट्राउजर, ट्राउजर उसने खरीदा 90 रुपीज पर मीटर। शर्ट और ट्राउजर का रेशियो थ्री टू टू था बच्चों, थ्री एक्स टू एक्स हो गया। ओके, सेलिंग प्राइस आपकी बच्चों शर्ट पे ट्राउजर पे 12% और 10% थी। टोटल सेल बच्चों हमारी थी 36,600। हमने क्या किया, बाइंग कॉस्ट निकाल ली, हमने सेलिंग कॉस्ट निकाल ली, फिर हमने क्या किया, टोटल सेल निकाल ली, 36,600 के इक्विवेलेंट कर दिया। एक्स की वैल्यू हमारी आ गई कितनी बच्चों, 100 आ गई। तो ट्राउजर क्या था, ट्राउजर इक्विवेलेंट टू टू एक्स था बच्चों। अगर टू एक्स था तो क्या हुआ, एक्स की वैल्यू हमने रख दी टू इंटू हंड्रेड, कितनी आ गई 200। सिंपल सा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, आप जरूर करें इसको। Thank you.